हेलो दोस्तों मैं आप सभी का अपनी यूट्यूब चानल में स्वागत करता हूँ और आज किस वीडियो में हम डिसेस करेंगे एक लीगल टरम जुडिशल सेपरेशन क्या होता है judicial separation तो मेरे दोस्तों अगर मैं term judicial separation की बात करो this is a very famous term which is used in matrimonial law in matrimonial laws जो हमारे matrimonial laws है marriage के सबंद में जो laws बनते हैं यह family related laws है उनमें इस term को use किया जाता है generally judicial separation का मतलब क्या होता है it is an order of the court it is an order of the court यह court के एक order होता है order of court which allows the parties to live separately एक ऐसा order देता है court कि जो parties है marriage की husband and wife वो separate रह सकती है order of the court which allows the party to live separately तो क्या होता है judicial separation यह court का order होता है जिसके हिसाब से जो parties है वो separate रह सकती है court order देता है parties को कि आपस में separate रह सकते हो मेरे दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो actually जब दो person husband and wife आपस में खुश नहीं है तो वो divorce के लिए court के पास जाते हैं कि हमें divorce दे दो हमें अलग कर दो ताकि हम दूसरी शादी कर सकें और हम आपस में इकठे नहीं रह सकते लेकिं मेरे दोस्तों हमारे court के पास power है कि court parties को divorce ना दे court नहीं चाहता कि parties के भी divorce हो जाए और उनकी बीच कोई reconciliation हो ही ना वो बापीस में इकठे हो ही ना पाएं ऐसा नहीं चाहता को court चाहता है कि parties में समझोता हो जाए compromise हो जाए marriage बच जाए marriage टूटे नहीं इसलिए court क्या करता है जब भी party court के पास divorce के लिए जाती है divorce के लिए जाती है divorce के बारे मैं लेकल टरम बनाई अलग से आप प्लीज वो वीडियो जूर देखें लिंक में description में दे दूँका divorce होता क्या है अच्छी से explain किया वीडियो को जूर देखना तो जब parties divorce के लिए court के पास जाती है court क्या करत है court divorce grant नहीं करता court judicial separation grant कर देता है court ये बोलता है कि आपने judicial separation रमापको grant कर देते हैं हम divorce grant नहीं करेंगे तो question इनकोन में फरक क्या है judicial separation catching यह बनग अलग होना है divorce वे अलग हए होना तो फिर फरक क्या है, क्यों court judicial separation grant कर देता है पर divorce grant नहीं करता, तो मेरे दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि court judicial separation grant करता है लेकिन divorce grant नहीं करता, क्योंकि judicial separation में कभी भी marriage का end नहीं होता, इससे marriage खतम नहीं होती, बस parties अलग रहती है, लेकिन parties का status husband wife का ही रहता है, parties की obligation rights husband wife की तरह होते हैं, वो बिलकुल उनकी marriage खतम नहीं होती, बस वो अलग रह रहते हैं, अलग क्यों रहते हैं, जस्ट इसलिए कि उनको समझ आ जाए कि अलग रहकर वो इकठे, वो अलग रह भी स सकते हैं, कि नहीं रह सकते, और उनको लगता है कि वो अलग नहीं रह सकते हैं, व इकठे हो जाएंगे, अगर उनको लगता है वो अलग रह सकते हैं, तो फिर एक सागय बार divorce ले ले, Divorce लेने के बाद क्या होता है, हो मैरीज खतम हो गई, end of marriage हो गया, parties फ्री है वो दूसरी शादी कर सकती है judicial separation में marriage का end नहीं होता marriage subsist रहती है वैसे marriage रहती है है जो parties है वो दूसरी marriage नहीं कर सकते अगर parties को कोड ने order दिया separate हो जाओ तो party separate हो जाएंगी पर दूसरी marriage नहीं कर सकती इसलिए code यह चाहता है कि parties को separate कर देते हैं क्या पता पार्टी आपस में कॉंपरमाइज कर लें पार्टी आपस में अलग नहीं हो रह सकती एकथी हो जाएं तो इसलिए कोट जुडिशल सेपरेशन ग्रांट करता है डैवोर्स ग्रांट नहीं करता मेरे दोस्तों यह सारा नोलिज आप अपनी लैंगविज म इसलिदा ट्रम जुडिशन सेपरेशन सेक्शन टैन हमें हिंदू मैज एक्ट का जो है वो जुडिशन सेपरेशन के बारे में बताता है तो आईए मैं बताता हूं आपको सेक्शन टैन क्या बोलता है तो मेरे दोस्तों अगरे मैं सेक्शन टैन की बात करूं हिंदू मैज ए कि section10 की बाद तो section 10 बात क बाद करता है इदर पार्टि इधर के मतलब दोनों में से को ऑडी बहुतर सकते हैं वो कोड में जाकर डूडियर सेपरेशन लेने के लिए प्रेटेशन डाल सकते हैं किने ग्राउंट्स पर प्रेटेशन डालेंगे अंडर दा ग्राउंड्स बिचा गिवन अंडर सेक्शन 3 13 सब सेक्शन 1 and 13 सब सेक्शन 2 फॉर वाइफ ओन्ली क्या गोला में दोस्तो मैंने कि सेक्शन 10 बोलता है इसे की, जब दो पार्टी सर्षिय होती है, तो दोनों हόςसराइ वाइफ, कोई भी पार्टीी भो गोजा सकती है, और कोट में जाकर के लिए जुडूडिश्चेल सेपुरिशन नहीं रह तो, क्यों हो IKEA है। कुछ ग्राउंट्स दिये गए हैं उन्हें ग्राउंट्स के बेस बोर सकते हैं ऐसे ही नहीं बोर सकते हैं वह ग्राउंट्स कहां दिये गए हैं section 13 close 1 and section 13 close 2 में section 13 close 1 में जो ग्राउंट्स दिये गए हैं मेरे दोस्तों वह husband और wife दोन्नों को दिये गए हैं तो उन्हों section 13 close 1 के अंडर जो grounds है, उनके अंडर जाकर demand कर सकते हैं कि हमें separation चाहिए, judicial separation चाहिए, लेकिन जो section 13 close 2 है, उसमें केबल कुछ special grounds wife को दिये गए है, जिन grounds के दार पर wife demand कर सकते हैं कि हमें मुझे judicial separation चाहिए, ये section 13 close 2 में जो grounds है, वो wife ही के लिए available है, मेरे दोस्तों, मैं section 10, section 13, इनकी bare language पूरी description में डाल दूँगा, आप वहाँ जाके पढ़ सकते हो, मेरे दोस्तों, अगर आपने divorce ये judicial separation के grounds के बारे में जानना है, तो मैंने एक वीडियो अलोडी बनाई है, मेरे divorce के उपर, और grounds of divorce के उपर, आप वो वीडियो जाकर जूरूर देखना, मैं link description में दे दूँगा, आपको सारी grounds के लिए हो जाएंगे, आपकी knowledge के लिए बता दूँ कि, जो judicial separation के grounds है न, वहीं grounds डाइवोर्स के हैं, डाइवोर्स के ग्राउंस भी 131, 132 में दिये गए हैं, और judicial separation grounds भी एक हैं, तो क्या मोलता है हमारा section 10 मेरे दोस्तों, section 10 बोलता है, either party to the marriage, whether marriage solemnized before the act, act मतलब 1955 जो हिंदू marriage act है, उससे पहले, और whether after the solemnization, after the commencement of this act, may present the petition, praying for the decree of judicial separation, on any ground specified under 13 clause 1, और in case of wife, special grounds specified under 13 clause 2, तो बोलने मतलब क्या हुआ, कि दोनों में से कोई भी party, husband or wife, court में जा सकते हैं, और 13 clause 1 में जो ground दिये गए हैं, उन ground के दार पर judicial separation मांग सकते हैं, 13 clause 1 में कैसे ground है, adultery, cruelty, desertion, conversion, unsoundness of mind, enunciation of the world, presumption of death, in, sorry, venerial disease, communicable disease, तो ये grounds दिये गया हमारे 13 clause 1 में, जहां पर दोनों में से कोई भी जाके judicial separation ले सकता है, और दूसरा है 13 clause 2 में, जिसमें wife के लिए grounds दिये गए हैं, बस wife जाके judicial separation ले सकती है, जैसे कि husband rape commit करता हो, sodomy commit करता हो, husband जो है, उसमें maintenance दे रहा है वो wife को, एक साल हो गया maintenance देते हो wife को, पर wife और husband आपस में कठी नहीं हुए, cohabitation नहीं हुए उनकी, wife को husband maintenance तो दे रहा है, तो यह सारे आपको bare language में निचे description मिल जाएंगे, तो मेरे दोस्तों इन grounds पर judicial separation के लिए demand किया जा सकता है, अगर मैं judicial separation की बात करूं में दोस्तों, तो याद रखना, it is not the end of marriage, not put the marriage into end, judicial separation मैं जो कभी खतम नहीं करता, बस parties की obligation suspend हो जाती है, only suspend the obligations of the parties, judicial separation only suspends the obligations of parties, for time being, for one year or whatever time so, जितना time की judicial separation दिया गया हो, उस time के लिए obligation suspend हो जाती है, दोनों husband and wife की तरफ नहीं होते, पर वो marriage खतम नहीं होती है, अगर judicial separation दिया गया है court में, और एक husband and wife दूसरी marriage कर लेती है, the husband and wife would be liable for by gammy, और friends के लिए liable हो जाएंगे, under section 494-495 IPC, तो मेरे दोस्तों judicial separation से marriage कभी खतम नहीं होती है, divorce से marriage खतम हो जाती है, इसके अलावा अब मैं आपसे question पूछता हूं कि क्या, जब court के पास case जाता है, तो court खुद अपनी मर्जी से judicial separation की decree दे सकता है, या court क्या divorce के लिए parties गई, तो court क्या बोल सकता है, कि judicial separation ले लो, divorce अभी मतलो, अगर हां तो कहां लिखा हुआ ऐसा, तो मेरे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमारी हिंदू marriage act का, जो section 13 close A है, 13 A, यह बोलता है, alternative relief in divorce proceedings, अगर कोई party divorce लेने के लिए court के पास जाती है, तो court के पास power है, कि वो divorce ना grant करके, वो judicial separation grant कर दे, यह बात याद रखना, court के पास power है, court कर सकती है ऐसा, लेकिन तीन grounds ऐसे हैं, अगर उन grounds पे divorce मांगा गया हो, तो court judicial separation नहीं दे सकता, वो तीन grounds कौन कौन से हैं, पहला grounds है, conversion अर्थात किसी एक partner ने हिंदू दर्म शोड़के दूसरा दर्म अपना लिया, और जो हिंदू हो, वो court में जाकर बोलता है मुझे divorce चाहिए, तो court फिर judicial separation नहीं देगा, divorce ही देगा, दूसरा है, renunciation of the world, renunciation of the world, मतलब अब यह वो से civil death, civil death मतलब जब बंदा सन्यासी बन जाता है, सादू बन जाता है, इस संसार की मुह माया को छोड़ देता है, वो सादू बन जाता है, तो अगर एक वेक्ति दोनों में से partner, दो partner में से कोई एक partner सादू बन जाए, सन्यासी बन जाए, तो दूसरा partner court में जाकर divorce मांगेगा, और जब वो divorce मांगेगा, तो court फिर traditional separation नहीं देगा, डाइवोर्स ही देना पड़ेगा, यह exceptions लिख हुए है section 13 I.E. में, और तीसरा जो है, वो है, presumption of death, अगर मान लो कोई husband and wife में से कोई एक partner, 7 साल तक, 7 years, 7 years तक मिलता ही नहीं है, तो दूसरा partner court में जाएगा, कि मेरा husband 7 साल से गुम हो गया, यह मेरी wife 7 साल से मिली नहीं, वो कहीं गुम हो गई है, मुझे divorce चाहिए, तकि मैं दूसरी marriage कर सको, तो भी court reconciliation के लिए नहीं बोलेगा, judicial separation नहीं ग्रांट करेगा, drug divorce ग्रांट कर देगा, I hope आपको पता चल क्या होगा, judicial separation होता क्या है, divorce और judicial separation आपस में differ कैसे है, court किन grounds पे judicial separation नहीं देता, divorce ही देना पड़ेगा, और judicial separation किन grounds पे demand किया जा सकता है, वैसे में आपको बता दूँ, इन grounds पे judicial separation भी demand किया जा सकता है, no doubt, क्योंकि section 10 यहीं बोलता है, कि तेरा A में जो, एक में जो point दिये गया है, और तेरा 2 में जो point दिये गया है, उन points पर, उन grounds पर judicial separation claim किया जा सकता है, लेकिन तेरा एक और तेरा दो में दियो, ग्राउंड में दिये गया जा सकता है, तो अगर divorce claim किया जा सकता है, तो अगर divorce claim करोगे, और divorce claim आप इन में, conversion, initiation of world, या फिर इन में, presumption of death, कि case में आप divorce claim करते हो, तो divorce देगा court, आपको judicial separation नहीं देगा, अधरवाइस court के पास power है, कि वो judicial separation के लिए बोल सकता है, कि पहले आप separate हो जाओ, judicial separation आपको दे देते हैं, आप आपस में अलग रहिए, देखिए कि आप अलग रह सकते हो, कि नहीं रह सकते हो, अगर इकठी होगे आप आपस में, तो बहुत अच्छी बात है, इकठी नहीं आपसा रहिए सकते हैं, आपसमे आपस्द कर देते हाँ, और प्र आपसमे